नमस्कार मैं हुने विन मिश्रा और आप देखना शुरू कर चुके है दन्यूस ग्यारेज का स्पेशल प्रोग्राम जिसका नाम है मत अधिकार अज हम लोग पहुंचे हुए हैं प्रभाक प्रमांक 2 में और प्रभाक प्रमांक 2 के नगर सेवक दिनेश यादो जी आपका हमारे इस प्रोग्राम में बहुत-बहुत स्वागत है नमस्कार यहां लढने का मौका दिया, उसी प्रकार मेरी जनता को, जिसने मुझे प्यार दिया और मुझे जिता कि दिया, यहां प्रभाग में 4 नगर से वक है कॉंग्रेज के, सभी नगर से वक अच्छे कारे कर रहे हैं, मैं व्यक्तिकत अपने बारे मनें बताऊंगा, तो मैंने हर एरिया में काम करने की पूरी-पूरी कोशिश की जैसे की मेरे outer एरिया भी थे, मेरे प्रभाग में और धेम चोक से लेकिกे पिली नदी और पेका नाखा से लेकि संता नगर ऐसा एरिया वहां पर मैंने ग्रिंजिम लगाया वहां पर शिवा जी का एक नूरल लगाया वहां के बड़े-बड़े दो रोड किये विहार के सामने का रोड किया पिली नदी में थोड़ा सा पीछे आएंगे तो अभी प्लॉट का एरिया है जहां पर गडर लाइन नहीं थी 10 साल से 15 साल भी पुः जब युडर राओं के दी वहां पूरे सिंट रोड कवर करके दिये पानी की पाइप लाइन डाल के दी उसी तरह दिपक नगर के सभाएं करें दिपक नगर में चुछ नई फिन देखे लिए तो कपिल नगर का या एक मुख्य रस्ता कई दिनों से बनने का था तो आपने, विहार से लेके तो बजा रोट तक, वो एक रोट बड़ा कंप्लीट करके दिया, बात में बस्तिक में छोटे-छोटे रस्ते थे रस्ते कवर करके दिये, उसके बात में जैसा आता है कामगार्नagor कामगार नगर में कई दिनों से रस्तों के प्रॉबलम थे गडर के प्रॉबलम थे तो जैसा में रस्ता है नाले के पास का एक रस्ता बना के दिया गडर के प्रॉबलम थे में रस्तों पे गडर थे वारम वार खुटते थे वहां पे फाइबर के जखनों का वो करवा के दिया उसी प्रकार अपना कामगार नगर में ही पीछे साइड में अभी दो तिन लाइने नहीं बनी है वहां की गडर लाइन रस्ता बोला किराना दुकाने वहां का रस्ता ऐसे कामगार नगर के अपने रस्ते और गडर लाइन के काम किये वहां की पूरी पानी का गंदा पानी का ब पूरी संपूर्ण पाइपलाइन वह चेंज किया उसी से सामने आये तो अपना रमाई नगर पड़ता है रमाई नगर के मैक्सिमम रोड खराब हुए थे कई सालों से वहां काम नुए तो पूरे रमाई नगर के पूरे रोड कंपलीट हो गए रमाई नगर के जैसे रहमानिया मस्जीत है उसके सामने का रोड ता या विहार के पिछे का रस्ता है या कॉर्णर का रस्ता है वो सभी रोड रमाई नगर के complete किये उसी प्रकार के प्रभाग में मैंने राजगरह नगर है राजगरह नगर के लाइबरेरी का काम किया वहाँ पे टॉयलेट का प्रबलम था वहाँ टॉयलेट का विश्य था वो करवा के दिया उसके पीछे के दो रस्ते थे एक नौर्थ प नगर-गर का भी रस्ता और उसके बाद में जैसा फिर आप आये तो शयते नगर सणन्यान नगर है इसमें हर जित्ते में सबढ़ सतना आंग्जिमम गिनाठर के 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 रिया के यहां 37 सालों में पांस लोग के कारहघाल में फाश सालों में ये काम किया आफ जैसे जानते यह गार्डन से राजीव ग्राउंड समर्टनगर जहहां पर इक बहुत बड़ा था था दन था पाचांसों घरल गाय거든 । अपने पटेल ग्राउन पेल्ड नेहें कि उर्थू स्कुल है वहां स्कूल का ट्विलेट्स का टुलेट्स का एक समयमय नगर राजगरे नगर मेरे अपना जवालाल नेहरु चिल्ल्रन पार जिसमें बचों के खिलोंוש स्लाइडिंग वहाँ पे गट्टू और ऐसे काम करें उसी प्रकार एक राजग्रह नगर में अपना एक पार्क है कांशी राम पार्क की भी बहुत अवस्ता ठीक नहीं थी वहाँ पर आपने बच्चों के लिए खिलोने ग्रीन जीम आई ब्लॉक और मानिया कांशी राम जी का काम करने का का मोका मिला तो तीन साल के फिखरांक करें बिखास कारीं के लिए सही में तीन साल ही विकास कारे में इस काम करता서 जैसा कोवीड का कारिया काल आया मार्च में जैसा लोगडाउन लगा जैसे लोगों को स्टार्टिंग में अपेक्षा नहीं थी कि इत्ते दिन का लोगडाउन लगेंगा हमारे माध्यम से जनता के माध्यम से डक्टर राउस साब के माध्यम से कम से कम हजारों लोगों को हमने खाना पहुचाने का काम किया मैंने खुद और एक संस्ता के माध्यम से संपूर्ण पुर्णा प्रभाग ऐसा नहीं मैं कहा रहा कि एक बस्ती दो बस्ती पूरा प्रभाग डोर टू डोर एक गाली हायर किये हमने जिसमें बड़ा टैंक लेके और महानगर पाली का द्वारा सेनेटाइजर की वो बॉटल लेके हर घर में एक एगर गेट हमने सेनेटाइज किया पूरा चार महने कंटिनु वो काम चला उसके बाद में जैसा सेकेंड लाट आया उसमें हमने लोगों को बेड दिलाने से काम या लोगों की दवाईयों से लोगों को वेक्सिनेशन के क्य हो गया उसके बाद में सेकेंड में मैंने इंस्टेंट अगर जैसा किसी को पॉजिटिव आता है दो दिन चार दिन में डेथ हो रही थी उनको बेड नहीं मिल रहे थे उक्सिजन का प्रब्लम था तो हमने हर लोगों से छोटे-मोटे संस्ताओं से माध्यम से अपने माध्यम स हमने केर सेंटर चालू करवाया यह ऐसे दो साल हमने उसमें भी ग्राउंड पर रहके लोगों की जन्ता की पूरी-पूरी कोशेश करें उनका मदद करने का सेनेटाइजर मास्क वाटब किया वह से ऐसे काम थे जो लोगों को हर प्रकार की मदद हमने उनसे की उत्तर नाकु अब अहां बहात कि तो यह में तो इनके सट्रंप इस दौच कम हुए है रही नहीं हर रहे हैं कि जो विधायक ने कि उलिए और यहश्या के और difे पालक मंत्री यह मंत्री फार सद्या बारे इस बारे विकीत सहर्थ career नगर सिवक बना ठीक है 2014 में यहाँ पे माने साथ थे आप जनता में जाकी पूछिए जब उनकी सब्सक्राइब उनको बस्ती में घुषने नहीं दिया अगर उनके काम रहते तो बस्ती में लोग आने तो भी देते ठीक है ओड देना नहीं देना उनको लोगों नहीं बस्ती से भगाया उनके काम रहते तो यह सब ठीक है भाजपा आरोप रत्यारोप चलते रहेंगे मैं आपको आज आज के आज इस देट से दो महने पहले तक जाके आप एरिया में घूम जाए करोड़ों रूपयों के भूमी पूजन और कार्यक चालूए डक्टर निति के मुक्य रस्ते के काम चालूए आज भी चालूए आज हमारे प्रभाग में कम से कम 12-15 करोड के काम भूमी पूजन और काम चालूए तो ऐसा नहीं है लोगों का आरोप लगाना उनका है आज माने हमारे नितिन राव साब ने पूरे एरिया में आप हर एरिया में आउटर स बताना चाहता हूं कि जैसा ही कोविड लगा हमारे इस मेरे कार्यकाल में हमारे टाटा ट्रस से हमने दो दवा खाने डेवलप कि जिसमें से कपिल नगर और शेंडे नगर पहले वहाँ पे यूपिसी चलती ते लिगिन अभी वहाँ पर हर प्रकार की दवाईयां है ब्लड स इसलिए ओं अरोब जो भी लगाते है उसकी वह नहीं करता हूं करता में लेकिन आप बताँ। साहरे ऑगा करना चाम कि bossak catam ma down से अंपर कुछ्लरिवन अचलता जानते हैं की जो पांस साल का का कारीकाल रहा यहां पर दिनेश य्वादा वजी का अगे चुनाओ 還是 उस कारेकाल में जो विकासकार्य होने चीए थे वो सारे विकासकार्य हुए है. मैं हरदीप सिंह गूर्तेक बादू नगर से हूँ, हमारे नगर सेवक्ड दिनेर्श भया है और इन्होंने काफी काम किया है, काफी हत तक. करोना होने के बावजूद भी इन्होंने तीन साल में गटर लाइन सीमेंट रोड अगेरा बगेरा का काफी काम हमारे एरिये में किया है गुर्दवारे के पास हमारे आजू बाजू को कि गुर्दवारे पहुचने के लिए दिक्कत आती थी तो इन्होंने वहां सीमेंट सब्सक्राइब कर ले उसको पूरा काम अपना विकास का कर ले उसको अगला टर्म फिर से लगता ही है जिससे वो अपने बाकी के बचेव विकास कारे को अंजाम दे सके तो ऐसे कौन से वो विकास कारे हैं जो इस एरिया में फिलाल बचे हुए है जाता तर तो जो आदमी के मतलब समझ लिजे जो में जरूरत है सीमेंट रोड है गटर लाइन है पानी का है यह सब तो मेरे ख्याल से अभी कम्प्लीट है अना कुछ एरिया बचे हुए हैं जहां पे रोड वोड की थोड़ी सी प्रॉब्लम है तो वो है प्रॉब्लम थोड़ प्रॉब्लम थोड़ी नहीं रखती हो भी कोई नए एरिया बना हुआ जो नए एरिया डॉल्लप हो रहा है उसी एरिया में है और जिस तरह से अभी हम लोगों का यह जो एरिया पुराना हो चुका है तो मतलब पूरा सक्षम हो चुका है उच्छ है तो वो ना के बराबर मत दो नहीं गली नंबर एक में रमाइनगर यहां पर किये गए विकासकारों के बारे में आप क्या क्याना चाहिए काम तो अच्छा हुआ है इन पांस सालों में बड़िया काम हुआ है रोड बन गया है आपकी गडर लाइन का काम हो गया है लाइटिंग बोल लगे हुए नव तो है एक पर सब्सक्राइब लगे आपका नाम सब्सक्राइब में रहता हूं परबाकर्मां दो में रहता हूं और में यहां पर पुराना आदमी हूए ने यहां पर इसके पहली बहुत सारे नगर से हुए है लेकिन एने जब से लेके अभी तक के जो दिने चादो का जो पास साल का कारे काल आया है उसमें मैं अभी पताता आपको कि उसमें 100% काम हो गए है इसे हमा इदर रोड नहीं थे हमें घर में नहीं जा सकते थे ऐसे रोड नहीं थे रोड हुआ पानी की नई लाइन दाल के लगा के देए उसके बाद में अखरी अखरी में लोगों ने काम बंद कर दी लेकिन यादाओ जी ने अभी हमारी दर में जो चैंबर टूटे विए थे उसे मेरे हिसाब मेरे एरिएमे मस्जिद परभाग नंबर 2 मैं आपको बता दू हमारा परभाग नंबर 2 है उसमें चारों नंगर से वाग कॉंग्रेस के है और परभाग नंबर 2 बल्के यह ताज नंगर से एरिये से लेकर रहें इधर का पट्टा काभी मुस्लिम आबादी है इस मुस्लिम आबादी में तक्रीबन मान के चलिए 30-40 हैर की मुस्लिम आबादी है चाइस आबादी में सिर्फ एक मुस्लिम कबरस्तान है जो हमारे परभाग नमबर दो में कामगार नगर के आगे एरिया आता है स्वाण नगर वहाँ पर वाक्या है पीड़ कॉलेज के पास में कबरस्तान में दिनेशादो जी जब नगर सिवक बने उसके पहले सिर्फ हमारे पास चार दिवारी का चार दिवारी बनी वी थी एक हासमा एक हाइमा स्लाइट था और बोरिंग ते उसके लावा कुछ भी नही मस्तर नगर देंब के उने शेट के काम करने चलने के लिए शेट के का कामूँ थिए मारेधम पत्थर लगाए और वच्टा बना उसके बाद में हमारे शेट का काम हूँआ वज़ू liar और बातरूम का काम हूँआ और अभी हालिया प्रजेक्ट बहुत-बढ़ा काम किया, उन्होंने कब्रस्तान के अंदर वो गट्ट्टू लगाने का काम चाहइद वो किसी कार्बरा ने नहीं है उत्तरनाकपूर के और उसके लावा एक आलिशान गेट का काम जो दिने शादो जी के फंड्स है किया गया, वो मुस्लिम कब्रस्तान पानी भर जाता था उसके और उस रोड को बनाया और उस रोड पे जो चैंबर से वो चैंबर क्योंकि बड़ी-बड़ी वी गाड़ियां चलती थी उस हेवी गाड़ी चलने की वज़े से वहां के चंबर हमेशा खराब हो जाते थे तो उस चैंबर पर एफार पी कवर शायद तो नागपुर शेयर के अंदर कहीं निहीं मिलेगा उस्थ तन की गाड़ी अब उसके ऊपर देगुजर जाए तो उसके ऊपर उन्होंने फर्पी कवर लगाया फर्पी कवर का काम स्यायद नागण जान परेला काम जो नगर सेवक दाव ने चादोजी ने किया उसके लावा म से कामगार नगर के अंदर पिछले तीन साल से गंदे पानी तो जूज रहे थे पीने का जो पानी था उस पानी के उपर उन्होंने काफी मेंद कि और OCW की पुरी नई नई प्रजेक्ट डलवा के आज दो साल से जो हम लोग पानी की तकलीफ से निजात पा चुके हैं उसके लावा हमारे एरिये में जैसे एरोस कालूनी है या तेगिया कालूनी यह नए लियाओट से इन नए लियाओट के अंदर चलने के लिए रस्ते नहीं थे अभी हालिया र हो सकता है एक अधकम जुटा हो और हो क्या हंडेट परसंट काम होना नई पॉसिबल नहीं है लेकिन उन्होंने जो काम किया इन पास सालों के अंदर पिछला तीस साल का अर्सा में काम ने काम चे एलेक्शन देख चुके हम लोगोंने यहां पर उस छे एलेक्शन में अगर देख लेकित और की अगरा किण रोगा और इन्शाला आगे हो इस्टाता थ्यास सेफाफ में पूसिंद के अचाता आप और रम आगे आलेक्शन है रहना था देखनेस्ट यह लोगों जो भी नहीं है उसहां एकास क्हीं पोलेटा किया है और शेला को भीड सब्सक्राइब करता हुए और जो बचे हुए काम है इंशालला हम आगे करेंगे हलो मैं गवतमी नार नवरे प्रभग दो से यही रहने वाली हूँ मैं हमारे नगरसेवक के बारे में यह बात बोलना चाहती हूँ कि वो छोटी सी छोटी भी अगर कोई प्रॉब्लम उनके पास लेके जाते है तो उसका वो सोलूशन बराबर करते है जैसे कि डेवलप्मेंट के तो बहुत सारी निधी मिल जाती है लेकिन कुछ ऐसे ही काम होते हैं कि जिसके निधी नहीं मिलती है वो अपने खर्चे से करते हैं हाले में जब नीधिन टौस सहाब का बड़े हुआ था तो चार पास दिन का उन्होंने प्रोग्राम रखा था तो बड़े सेलिब्रेशन के साथ में जो चनकल्यान का यह होता है अपने नगर के लोगों कि क्या सेवा करू उसके हिसाब से उन्होंने प्रोग्राम अरेंज किये थे उसमें उन्होंने जो गरीब लेडिस है जो कपड़े वपड़े सिलाते हैं जो खुद सिलाई मशीन वगेरा नहीं ले पाती है उन सारतियों के लैपटॉप जिनको एने चाहिए जरूरतमन विद्धार्दी जो आए आई आई टी आए वगरा करते हैं उनका लैपटॉप के सिला काम अगरा नहीं होता ऐसे बहुत सारी जरूरतमन चीज वितरण वो इन बिट्विन करते रहते हैं बिच बिच में जब से वो नागरिकों को हर किसी ना किसी इसमें मिलती रही है और आगे भी हमको मिलती रहेंगी अगर वो चुनके आएंगे फिर से तो मिलती रहेंगी ऐसे हम आशा करते हैं मिले आप से जानना चाहूंगा यह जैसे मैंने की अभी राव नाकरिकों से पूछा कि कौन से विकास कारे रहे गए हैं आपका जो विकास का जो ये कारेकाल था विकास करने का 5 सा लगवाग अभी वो फरवरी में पूरा हो जाएगा लेकिन हर नगर सिवक का एक ड्रिम प्रोजेक्ट होता है कि अगर मैं अगर सिवक बनूँगा तो अपना ये ड्रिम प्रोजेक्ट करूँगा और एक नहीं वो कई सारे भी हो सकते हैं हो सकता है कि आपने कईयों को अंजाम दे दिया हो और हो सकता है कि अभी कई विकास कारिये आपके जो ड्रिम प्रोजेक्ट वाले हैं वो बचे होंगे तो ऐसी वो dream project कौन से हैं जो आप विकास कार्यों में शामिल करना चाहते हैं मैं आपको यह बताना चाहूँगा कि मैं एक खिलाडी हूँ एक मैं अंतर अश्रे खिलाडी हूँ छत्रबती अबाडी हूँ मेरी एक तमन्ना थी कि मेरे आच साल के कार्यकाल में एक sports का badminton hall बन जाए जिसका work order tender सब कुछ हो गया था परन्तु जैसा आपने बता है कि करोना कार्यकाल में हमारा भी वो एक काम रुग गया वैसा ही एक मेरा dream project ऐसा था कि बाबादीप नगर से तारकेश वर नगर को जुड़ने वाला एक ब्रीज है अभी हाली में उसमें बारिश में एक आदमी गिर के डूपके मर गया जिसमें बेरिगेटिंग नहीं है साइड में वह एक बिरिज बनने का मेरा बहुत बड़ा सपना था जिसमें 99 पर्शन उसका टेंडर होके साड़े तीन करोड का शैंक्शन होके सब कुछ हो गया था परन्तु जैसा कि करोना आने से मुंदे साब आये उन्होंने जो भी development काम को रोका मुंदे साब के बारे मैं एक चीज फूचना चाहूंगा कई नगर सेवक सर यही कहते हैं कि जो काफी सारे विकास कारे हो जाने चाहिए थे उसकी फाइल्स को मुंदे साब ने पास नहीं किया जिसके करण उन एरिया का विकास नहीं हो पाया तो यह आरोप से क्या आप सहमत पाते तो उन्होंने प्राइरेटी हेल्थ को दी जनताको दी उस तिसी वज़े से लोगों के काम रुखे मैं हमारे बहुत काम रुखे परहन तुम यह नहीं कहना चाहूंगा कि उन्նहोंने गलत किया उन्होंने आज अगर आज नागकूर की जनता जो बिक हुआ कम ज्यादा हुआ मैं मानता हूँ लेकिन जो भी जनता सेफ है तो आज उनके क्विक डिसीजन के वज़े से ही है तो जैसे कि हमने शुरुआत में बात की थी कि आने वाले एक मेने में हैं दो मेने में इलेक्शन होने वाले हैं नाक्पुन वानगर पालिका के तो इलेक् जनता जानती है कि पास सालों में नहीं हो पायांगा या नहीं हो सका बहुत से काम ऐसे कि अभी डॉक्टर राउस साब के माध्यम से हमने उसको कंप्लीट करने की पूरी-पूरी कोशिश किये जनता का प्यार है जनता मुझको एक बार और मौका देंगी तो जोग बचे काम है जैसे कि अभी पांच राजियों में चुनाओं हो रहे हैं यूपी, गुवा, पंजाब, मनिपूर उत्तराखंट ये सब राजियों में चुनाओं हो रहे हैं और वहाँ पर रैलियों को इजाज़त नहीं दिजा रही है ताकि कोवीड ना फैल है हो सकता है कि आने वाले टा जनता में रहा, इसलिए मेरे को कोई अतना तकलिफ नहीं होंगी, जनता मेरे काम से अउगत है, उनको मेरी कारिया पद्दिती पता है, ठीक है, सोचल मीडिया भी आज हर काम सोचल मीडिया द्वारा हो रहा है, तो हम भी उसको यूज़ करेंगे और अपना प्रशार करने की पुरी-पुरी कोशिश करेंगे, दिने शादो जी आपका बहुत-बहुत धन्यवार, जैसे कि आपने देखा और सुना कि आज हम प्रभाकरमंक दो में आयो वे थे और दिने शादो जी यहापर नगर सिवक इस्थानी हैं, नगर सिवक हैं यहापर वो मौजूर थे हमारे स जड़ी कि आपका बहुत दो जादो जानी हैं, जैसे कि आपका बहुत बहुत दो सादिए.